हेलो दोस्तो एसके मॉयलन इलेक्ट्रोनिक में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको चार्जर की स्ट्रांस पार्मर के बारे में बताऊंगा कि इसको कैसे चेक किया जाता है और इसकी रीडिंग कैसे आती है अगर यह खराब होगा तो कितनी रीडिंग आईगी तो इसके बारे में बताऊंगा दोस्तो और सारे चार्जर में जो दो एंपियर तीन एंपियर बन एंपियर सब में दोस्तो इसी तरह का टांसपार्मर लगा रहता है जिसमें दोस्तो इन दोनों की कंट्यूनिटी आएगी और इन दोनों की कंट्यूनिटी आएगी यह हमारे आउटपुट के होते हैं दो और ये चार होते हैं वो इन्पुट वाले होते हैं जिन में से दोस्तो एक ऑक्जिनरी बांडिंग होती है तो ये तो हमारे आउटपुट है इनी कंटुनिटी आएगी और ये हमारे इन्पुट है ये दुनों की कंटुनिटी आएगी और इन और सारे चार्जर में दोस्तो इसी तरह की टांसपार्मर लगे होती है बस अंतर उन में यह होता है कि एक एंपियर या दो एंपियर या तीन एंपियर इस तरह की टांसपार्मर होती है दोस्तो तो दोस्तो यह इसकी आउटपुट की बांडिंग है जिसे हम एक सौट की डायोट लगा कर इसके आउटपूट ले है ये दोस्तो मौटी बांडिंग होती है अब दोस्तो ये इसकी प्राइमरी बांडिंग है जिसमें दो बांडिंग होती है ये वाली हमारी ओक्जिनेरी बांडिंग होती है जिससे हमारा transistor on होता है नीचे वाली binding से इस तरह से दोस्तों टांस पार्मर लगा होता है PCV में तो ये पहली वाली हमारी primary होती है जिस पर 300 voltage आता है input हम देते हैं 300 voltage DC इस वाली पे तो दोस्तों इसकी reading जाना होती है और इसमें पतला वायर होता है काफी round होते हैं उस बायर में इस वाले में अब इस बांडिंग में दोस्तों एक टांस टर लगा होता है इसको on-off परने के लिए दोस्तों जो नीचे की auxiliary binding होती है उससे चांस टर ओन आप हो जाता है तो इसलिए इसमें दो बांडिंग होती है और दोस्तों इसमें main binding होती है इसकी 300 voltage वाली DC input देते हैं वाली जिसमें दोस्तों और आउटपुट वाली में इन दोनों में दोस्तों जब यह connect करता है तो इनमें current बनता है AC current जब दोस्तों कभी भी जब इनमे current बनेगा तो AC current बनेगा जिसे हम रेक्टिफायर डायोट लगाके यह स्वाट की डायोट लगाके हम आउटपुट में इसको AC से DC बना लेते हैं तो दोस्तों इसमें दो winding होती है एक तुमारी primary winding होती है और एक secondary जो secondary होती है उसमें हम output ले लेते हैं और primary होती है उसमें हम 300 voltage करते हैं तो दोस्तों यह रहता है अब मैं दोस्तों आपको इसे अिसे मटेमीटर से ीक करके दिखाऊंगा कि किस वरंडिंग की कितनी जीडिंग आती है तो इससे आप दोस्तों आसानी से पता लगा सकते हो की हमारा इसकार्मर ओक्य है hastopis इसके लिए हमें मल्टी मीटर को डायोड मोड पर सेलेक्ट करेना है और हम इसकी बारी-बारी से रीडिंग चेक करेंगे तो सबसे पहले हम इसकी आउटपुट पर चेक करेंगे जिसमें दो टर्मिनल है उसमें दोस्तो जीरो से बन ओम इतनी रीडिंग आएगी जीरो से बन ओम रीडिंग आएगी जो मारी आउटपुट की है क्योंकि दोस्तो मैन लोड इसके प्राइमरी बारी बार्णिंग पर ही रहता है और दोस्तो ये आउटपुट वाली बायर थोड़ी मोटी होती है तो अब हम इसकी प्राइमरी बारी बार्णिंग को चेक करते है दोस्तो प्राइमरी बार्णिंग में भी कंट्यूनिटी आएगी और उसमें कम से कम साथ, आठ या छे ओम इतनी रीडिंग आएगी तो दोस्तों हमारी input वाली primary bonding ओके है अगर दोस्तों इतनी reading नहीं आती एक reading या दो ही reading आती है तो समझे लो हमारी primary bonding short है या खराब है तो इससे हमें पता चल जाएगा हमारा transformer खराब है अगर 7-8 इतनी reading आती है तो हमारा transformer एक दम ओके है और दोस्तों अब इसकी एक ordinary bonding होती है जो टानिस्टर कोन करती है उसमें भी दोस्तों reading आनी चाहिए यह तो हमारी primary हो गई थी अब इसकी ordinary bonding में दोस्तों देखो दो reading आ रही है इस तरह से इस तरह से लगाते हैं जब टान्स पार्मर को यह हमारी primary हो गई आर्ट रीडिंग आ रही है इसमें और इसमें दोस्तों दो reading आ रही है तो वाक्चनेर बांडिंग में दोस्तों दो reading आ रही है तो यह बांडिंग भी हमारी ओके आगा दोस्तों इसमें 00 आती है तो दोस्तों यह वाली ब reportschncial Listening billion वार्व में हमारा ख्राव कि अगर दो यै तीन रीडिंग आती है तो हमारा टांस पार्मा रोत के है इस तरह से कहने का मतलब दोस्तों यह कि जो primary winding होती है उसमें रीडिंग आएगी, 66, इतने की लगवाइग, क्योंकि उसमें बाइर की round जाना रहती है, और auxiliary winding और output winding में भी एक या दो reading आएगी, एक या दो ओम बाली reading आएगी, तो ओके है हमारा transformer, अगर यह रीडिंग नहीं आती तो दोस्तों यह हमारा टांसपार्मर खराब है अब दोस्तों यह ऐसा नहीं है कि यह सिर्फ यह की चार्जर में काम करेगी इस तरह की रीडिंग दोस्तों जितने भी चार्जर हैं एडेप्टर हैं सम्में यह की तरह से टांसपार्मर आता है इसी तरह से उसकी बांडिंग होती है तो इससे दोस्तों आप आसानी से पता लगा सकते हो हमारा टांसपार्मर खराब है सही है कभी कभी दोस्तों टांसपार्मर आउट्पुट में हमें सही से आउट नहीं करता है बॉल्टेज को तो क्या कभी कबार हमारा टांसपार्मर खर ले जुनी कि है इनकी इनपूट आउपुट पर और की लिंग भी च्यक्ड कर लेनी आते हैं सायओ रिडिंग नहीं आती और जीरो जीरो आती है या एकी लिडंग आती है इसकी इनपुट में प्राइमरी में इन की जिए टांश कर सकते हो इन दोनों की रिडिंग आईगी दोस्तों एक तरफ यायर होती है तो इस तरह अंसे कोई भी टांश कर सकते हैं तो वो तेंकि दूस्टू